Hello everyone, welcome back to LearnKaro classes. This is Anushka, your mentor, and finally आज हम स्टार्ट करेंगे applications of biotechnology in health and agriculture. तो आज के सेशन में हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा नेक्स्ट चैप्टर जो कि हमारी यूनिट बायोटेक से है। यूनिट है हमारी biotechnology and its application. So आज हम यहाँ पे देखेंगे कि किस तरह से ये इम्पॉर्टेंट है। अगर हमने पूरा प्रोसीजर पढ़ा है इससे पहले वाले चैप्टर में बायोटेक के बारे में, हमने पूरा प्रोसीजर देखा कि क्या-क्या इवेंट्स हैं, किस-किस तरह से यहाँ पे आप अचीव कर सकते हो फाइनली जब आपको डिज़ायर्ड प्रोडक्ट चाहिए तो कैसे उन्हीं चीज़ों को आप हेल्थ इंडस्ट्री में, एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में इंपॉर्टेंट तरह से बना सकते हो, यूज़ कर सकते हो। तो करते हैं सेशन को स्टार्ट। आपने क्या करना है, चैनल पे पहली बार हो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक, क्योंकि अब आपके बोर्ड के एग्ज़ाम हो चुके हैं तो आपको अब डेडिकेट हो जाना है कि आप अब पढ़ाई में लग जाओ, एग्ज़ाम की तैयारी में लग जाओ और अच्छे से करना स्टार्ट कर दो। रिविजन जितना बढ़िया करोगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा कि आप यहाँ पे अच्छा खासा स्कोर कर सकोगे। सो, उससे पहले एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट, Roshan Batch चल रहा है हमारा, जहाँ पे हम आपको गारंटी देते हैं आपके एडमिशन की। यहाँ आपको पूरा सिलेबस कवर करवाया जाएगा, टेस्ट सीरीज है आपके लिए, आपको Physical Books प्रोवाइड करवाई जाएगी, क्लासेस होंगी लाइव, आपके जो भी डाउट्स होंगे उनके लिए लाइव क्लासेस होंगी यहाँ पे, एंड ऑफ कोर्स आपको काउंसलिंग सपोर्ट यहाँ पे पूरा प्रोवाइड करवाया जाएगा। गुड मॉर्निंग करिश्मा, तो आ जाओ फटाफट से सेशन को स्टार्ट करते हैं। एंड यहाँ पे आप इससे रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, कॉन्टैक्ट कर लेना आप six three nine seven double six double two one two पे। एंड यहाँ पे डेली क्लासेस के जो पीडीएफ होते हैं वो आपको मिल जाएंगे ऐप पे, ये आपको डाउनलोड करना है, मिल जाएगा इजीली, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। सो, क्लासेस की अगर हम बात करें, आप में से बहुत बच्चे पूछ रहे थे क्योंकि साइंस सेक्शन में अगर हम बात करें तो सिर्फ यहाँ बायोलॉजी डोमेन की क्लासेस चल रही थी, लेकिन आज से आपके केमिस्ट्री डोमेन की क्लासेस भी जो है स्टार्ट हो चुकी हैं एंड then आपको फिजिक्स का भी प्रोवाइड करवाएंगे। तो धीरे-धीरे सब कुछ ला रहे हैं, बस आप जैसे हमारे साथ बने रहेंगे, अपनी कॉन्टिन्यूटी मेंटेन रखना और पढ़ाई अब अच्छे से करते चलो। सो लैंग्वेज की बात करें, मॉर्निंग में 10 बजे आपकी लैंग्वेज की क्लासेस हो जाएंगी, देन हिंदी लैंग्वेज की क्लास 11 बजे है, फिजिल-, फिजिकल एजुकेशन आपकी 11 बजे क्लास है जो कि सपना मैम लेती हैं, देन गोकुल सर आपका मॉक टेस्ट प्रिपेयर करवाएंगे। इसके साथ 12 बजे ये टाइम ध्यान रख लो, आपके डोमेन की क्लासेस में केमिस्ट्री की क्लास स्टार्ट हो गई है जो निकिता मैम लेंगी, एंड फिर आपका 1 बजे बिजनेस स्टडी, सेम टाइम पे बायो चलता है, 3 बजे अकाउंटेंसी एंड इसके बाद इकोनॉमिक्स जो कि किरण मैम करवा रही होंगी, एंड ऑफ कोर्स इसके साथ 7 बजे आपको न्यूमेरिकल एबिलिटी एंड रात को 9 बजे जर्नल टेस्ट की बात करें करंट अफेयर आपको नंदिनी मैम करवाएंगी। सो ये पूरा टाइम टेबल है, इसको नोट कर लो और अब रेगुलर हो जाओ, अपनी पढ़ाई जो है स्टार्ट कर दो। सो, हम चलते हैं हमारे टॉपिक पे। देखो इंट्रोडक्शन की बात करें, बायोटेक में हमने क्या देखा था, जब हमने बायोटेक की बात करी थी वहाँ हमने पूरा प्रोसेस देखा था कि क्या-क्या स्टेप्स होते हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनको ध्यान में रखना है और आप फाइनली किस तरह से एक डिज़ायर्ड जीन को आप जोड़ सकते हो किसी होस्ट सेल के अंदर और अपना डिज़ायर्ड प्रोडक्ट आप बनवा सकते हो या फिर आप जीन का नंबर बढ़वा सकते हो। सो, यहाँ बात करेंगे कि ये जो प्रोडक्ट आप बनवा रहे हो तो आप किन-किन फील्ड के लिए प्रोडक्ट जो है प्रिपेयर करवा सकते हो, कैसे कैसे ये आपको फ़ायदा कर जाएंगे। सो, अगर हम बायोटेक्नोलॉजी की बात करें तो हम क्या चाहते हैं कि जब भी हम प्रोडक्ट बनवाएं, हम हमेशा प्रोडक्ट चाहते हैं कि इंडस्ट्रियल स्केल पे बने, क्योंकि जो पूरा प्रोसीजर है बायोटेक का वो इतना कॉम्प्लेक्स है कि आप लिमिटेड अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट के लिए नहीं करेंगे। प्रोडक्ट जो है वो ऑफकोर्स बहुत बड़ी अमाउंट में चाहिए होगा, क्योंकि ह्यूमन पॉपुलेशन की बात करें बहुत बड़ा ह्यूमन पॉपुलेशन है और हर एक की डिमांड को पूरी करने के लिए आपको जो भी प्रोडक्शन करना है वो लार्ज स्केल पे करना ही होगा। इसी के साथ बायो फार्मास्यूटिकल्स आ गए and biologicals using genetically modified microbes. तो यहाँ पे प्रोडक्ट को बनाने के लिए, प्रोडक्ट को ज़्यादा ऑब्टेन करने के लिए किसका यूज़ करते हैं हम? हम यहाँ पे यूटिलाइजेशन करते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड माइक्रोब्स। हमने यहाँ बैक्टीरिया मॉडिफाई कर दिया, फंजाई मॉडिफाई कर दिया, प्लांट्स मॉडिफाई प्रिपेयर कर दिए, इवन एनिमल्स भी हमने यहाँ पे मॉडिफाई कर दिए हैं सो that इनका यूज़ हम कर सकें। किन्हीं से हम प्रोडक्ट बनवा रहे हैं, किन्हीं से डिज़ायर्ड जीन बनवा रहे हैं और किन्हीं ऑर्गेनिज्म का हम यूज़ कर रहे हैं कि आपने कोई प्रोडक्ट बनवाया, अब उस प्रोडक्ट की क्वालिटी टेस्ट करने के लिए, उस प्रोडक्ट का इफेक्ट को टेस्ट करने के लिए हम यूटिलाइज करते हैं एनिमल्स वगैरह का। सो, इसके अलावा बात करें, अगर आप एप्लीकेशन देखो बायोटेक्नोलॉजी की तो थेराप्यूटिक्स में इन्वॉल्व है। थेराप्यूटिक्स यानी कि हम यहाँ पे ऐसे कंपाउंड्स बना रहे हैं, इस टाइप के मॉलिक्यूल्स प्रिपेयर कर रहे हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो मेडिसिन के लिए। इस तरीके के मॉलिक्यूल्स बनवाना, डिफरेंट बीमारियों को पता लगाने के लिए, डायग्नोस करवाने के लिए बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स बनाई गई हैं जो एग्रीकल्चर में एट प्रेजेंट बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती हैं, जिसमें आपने एक एग्जांपल पढ़ा था सेमी ड्वार्फ वैरायटी का। या फिर इसके अलावा बात करें, अभी एक एग्जांपल आपने देखा था विटामिन ए एनरिच हमने राइस प्रिपेयर करवाया, तो ये सब कुछ क्या है, ये सब जेनेटिकली मॉडिफाइड है। किसी क्रॉप में हमने कोई न्यूट्रिशन का कंटेंट बढ़वाया है तो कहीं किसी क्रॉप को हमने डिजीज रेजिस्टेंट बनवाया, कहीं किसी को हमने ड्वार्फ बनवाया so that air resistance develop हो हो सके, हमने रूट्स के साथ मॉडिफिकेशन किया, यानी कि हम पूरा प्लांट जो है ह्यूमन पॉइंट ऑफ व्यू से मॉडिफाई करते जा रहे हैं ताकि जो प्रोडक्ट मिले वो बेनिफिट कर सके ह्यूमन को। इसके अलावा बात करें प्रोसेस्ड फूड प्रिपेयर करें हमने, बायो रिमेडेशन। बायो रिमेडेशन के लिए याद रखना है आपने कि जैसे हम एनवायरनमेंट में रहते हैं, हम अपने एनवायरनमेंट के साथ कुछ ना कुछ छेड़छाड़ करते रहते हैं, कोई ना कोई कोई प्रोडक्ट हम क्रिएट करते रहते हैं और वो हो सकता है एक पॉल्यूटेंट की तरह काम करने लगे।
तो आप क्या चाहोगे कि ये पॉल्यूटेंट हमेशा एनवायरनमेंट में प्रेजेंट रहे या एनवायरनमेंट से इसे ख़त्म किया जाए? आप यही कहोगे अगर पॉल्यूटेंट मैम प्रेजेंट रहा तो कहीं ना कहीं हमको भी हार्म करेगा, कभी ना कभी ये हम तक भी पहुंचेगा। तो हम चाहेंगे कि इन पॉल्यूटेंट को डिग्रेड करवाया जाए और यहाँ पे इन्हीं पॉल्यूटेंट को डिग्रेड करवाने के लिए हम यूज़ कर लेते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का। तो ये प्रोसेस हमारा हमारा कहलाता है बायो रिमेडिएशन। ध्यान रखना, जहाँ हम living organism different micro organisms का यूज़ करते हैं सो that pollutant जो है एनवायरनमेंट से हटाए जा सके, इन्हें डिग्रेड किया जा सके, तो ये क्या कहलाता है हमारा बायो रिमेडिएशन। वेस्ट ट्रीटमेंट, इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल हमने देखा है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, जहाँ पर हम सेकेंडरी ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें, एक ऐसा पॉइंट है जिसे आज तक कभी भी मशीन के थ्रू नहीं किया गया, कभी भी कोई मैनुअल टेक्निक नहीं डेवलप हो पाई। एक ऐसा प्रोसीजर जो उस समय और इस समय दोनों टाइम पे माइक्रोब्स पे डिपेंड करता था। तो इस तरीके के process and energy production, biogas वगैरह की बात करें, ये सब माइक्रोब से ही डील करता है। तो अगर माइक्रोब्स को हम मॉडिफाई करवा दें तो कहीं ना कहीं हम इन प्रोसेस को भी एनहेंस करवा सकते हैं, इनसे मिलने वाला प्रोडक्ट जो है उसको और ज़्यादा प्योर हम बना सकते हैं। सो, हमारे पास बायोटेक्नोलॉजी में बात करें, तीन क्रिटिकल रिसर्च एरिया आते हैं जिनके बारे में हमें बात करना है। सो, पहला है providing best catalyst in the form of improved organism, usually a microbe और प्योर एंजाइम। यहाँ पे ध्यान देना, क्या बोल रहे हैं कि पहले पॉइंट पे आप क्या कंसिडर कर सकते हो कि यहाँ आप एक बेस्ट कैटलिस्ट बनवाओ। बिल्कुल भाई, लाइव क्लास है ये, आपके कोई डाउट है आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ हम क्या करते हैं, हम बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ करके बेस्ट कैटलिस्ट प्रिपेयर करवाते हैं। या तो आप ऑर्गेनिज्म को इम्प्रूव करवा लो या फिर आप एंजाइम का प्रोडक्शन करवा लो। एंजाइम की बात करें तो एंजाइम तो आप जानते ही हो क्या काम करते हैं। एंजाइम अगर किसी भी रिएक्शन में इन्वॉल्व है तब क्या हमें देखने को मिलता है, जिस भी रिएक्शन में इन्वॉल्व है एंजाइम वहाँ उस पर्टिकुलर प्रोसेस को बड़ा फास्ट कर देता है। हेलो प्रभात, आपने देखा है कि आपने जब क्लास इलेवेंथ में अगर आपने एंजाइम के बारे में पढ़ा होगा तो एंजाइम की एक प्रॉपर्टी देखी होगी कि अगर आपने किसी रिएक्शन में देखा है या किसी रिएक्शन कोई एंजाइम मीडिएटेड रिएक्शन है, वहाँ पे रिएक्शन का रेट बढ़वा सकते हो आप एंजाइम से, यानी कि एक्टिवेशन एनर्जी जो है लोअर कर देते हैं एंजाइम्स। सो यहाँ ध्यान रखना है एंजाइम्स का काम क्या है, रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करवा देना, और किस तरह से, by decreasing the activation energy.
अब आप कहोगे ये एक्टिवेशन एनर्जी क्या है, इसके बारे में क्लास इलेवेंथ में सुना तो था लेकिन हमने पढ़ा नहीं था। अच्छा, एक्टिवेशन एनर्जी को इस तरह से समझना यहाँ पे कि मान लो आपके पास रिएक्टेंट है, हम ले लेते हैं कि हमारे पास दो रिएक्टेंट है ए और बी। अब इन दो रिएक्टेंट से आप चाहते हो कि आपको प्रोडक्ट मिले एक सी टाइप का, तो यहाँ ध्यान दो ये जो रिएक्टेंट ए और बी है जब तक इनके मॉलिक्यूल एक दूसरे से इंटरैक्ट नहीं करेंगे, एक ट्रांजिशन स्टेट में नहीं आएँगे, तो यहाँ आप प्रोडक्ट भी ऑब्टेन नहीं कर सकते। अब अगर ये प्रोसेस चलेगा बिना एंजाइम के, काम तो चल सकता है, प्रोसेस हो सकता है, ए और बी सी में बदल सकते हैं, एंजाइम एब्सेंट होगा तब भी काम चलेगा, बस फर्क क्या है कि टाइम ज़्यादा लगेगा, बहुत कम रेट पे प्रोडक्शन होगा। लेकिन अगर यहाँ एंजाइम इन्वॉल्व है, अब आ गया यहाँ पे एंजाइम, अगर यहाँ एंजाइम इन्वॉल्व है तब हमें क्या देखने को मिलता है कि ये जो ए और बी रिएक्टेंट है ये अपनी ट्रांजिशन स्टेट जो है, आप इसे कह सकते हो इंटरमीडिएट स्टेट, ट्रांजिशन या फिर इंटरमीडिएट स्टेट, एंजाइम की हेल्प से रिएक्टेंट अपनी इस इंटरमीडिएट स्टेट तक बहुत आसानी से चले जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है जब इंटरमीडिएट स्टेट तक जाते हैं तो एक्चुअल में क्या करा एंजाइम ने ना बस एनर्जी प्रोवाइड कर दी इन दो मॉलिक्यूल्स को रिएक्टेंट के कि ये फटाफट से चले जाएँ इस पर्टिकुलर स्टेट तक। जितनी जल्दी इंटरमीडिएट स्टेट आएगी उतनी जल्दी ही यहाँ पर यहाँ क्या होता चला जाएगा, आपका प्रोडक्ट जो है वो बनता चला जाएगा। सो, यहाँ पे आप क्या कह रहे हो, चैप्टर सेवन के बेटा एमसीक्यू कराए हैं, एक बार आप देख लेना प्लेलिस्ट में मिल जाएँगे आपको, मे बी आपको सीक्वेंस में ना रहा हो लेकिन आपको मिल जाएगा। सो, यहाँ पे अगर हम बात करें, ये आपको समझ आया कि इस तरह से हम एंजाइम्स का, प्योर एंजाइम्स का प्रोडक्शन करवा सकते हैं। सेकंड आता है कि ऑप्टिमल कंडीशंस क्रिएट करवा दो। क्यों ऑप्टिमल कंडीशंस क्रिएट करवाना है भाई? इसलिए करवानी है ऑप्टिमम कंडीशन क्योंकि आप क्या चाहते हो, आपको तो अल्टीमेटली प्रोडक्ट चाहिए। तो कैसा चाहोगे कि ये प्रोडक्ट बिल्कुल प्योर फॉर्म का हो या इस प्रोडक्ट के साथ कोई अनडिजायरेबल चीज़ हो? आप यही चाहोगे कि प्रोडक्ट जो है वो बिल्कुल प्योर होना चाहिए। तो ऑप्टिमल कंडीशंस इसलिए दी जाती हैं ताकि टेम्परेचर बिल्कुल एक्यूरेट रहे, जिस टेम्परेचर पे आप प्रोडक्ट अच्छे से बना सको, पीएच बहुत अच्छे से बना सकें आप, सॉरी पीएच का कंडीशन ऐसा होना चाहिए कि आप प्रोडक्ट अच्छे से बना सकें। सेकेंड थिंग क्या है यहाँ पे कि जो सॉल्ट का कंसंट्रेशन है, जो ऑक्सीजन का अवेलेबिलिटी है, वो सब कुछ इस कंडीशन में मेंटेन रहे कि आपको प्रोडक्ट जो है प्योर और बहुत अच्छी क्वांटिटी में मिले। तो ऑप्टिमल कंडीशन समझ आ गया कि यहाँ पर हम कंडीशंस बड़े अच्छे से क्रिएट कर पाते हैं जिसकी वजह से प्रोडक्ट मिलता है अच्छी क्वालिटी का। अगला है downstream processing technology to purify the protein and organic compound. अब देखो क्या होता है कि जब भी हम कोई प्रोडक्ट बनवाते हैं, हम कंडीशंस दे रहे हैं ताकि प्रोडक्ट का अमाउंट बढ़े, लेकिन एक्चुअल में याद है आपको होस्ट सेल की बात करी थी, अब इस होस्ट सेल के अंदर अगर हमारा प्रोडक्ट बन रहा है तो इस होस्ट सेल के अंदर एक लिविंग सेल है, बैक्टीरिया हो सकता है, यीस्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे जो आप ले रहे हो होस्ट सेल की तरह। तो इस सेल के अंदर आपके पास डिफरेंट मॉलिक्यूल्स भी प्रेजेंट होंगे। सो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स जब प्रेजेंट होंगे तो आपको तो सिर्फ प्रोडक्ट चाहिए, तो जब आपको प्रोडक्ट चाहिए प्योर क्वांटिटी का, तो यहाँ पे आपको इससे प्योरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। यानी कि एक तरफ आपका प्रोडक्ट है, एक तरफ होस्ट सेल के सारे molecule, protein, carbohydrate, fat, plasma membrane वगैरह, लिपिड, सब कुछ है, उन सबसे आपको प्रोडक्ट प्योरीफाई करवाना है। तब हम हेल्प लेते हैं डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग की, जिसकी हेल्प से आप बिल्कुल प्योर स्टेट का प्रोडक्ट अपना ऑब्टेन कर सकते हैं। सो नेक्स्ट आता है, यहाँ हम एग्रीकल्चर में एप्लीकेशन देखेंगे। तो एग्रीकल्चर की थोड़ी सी कहानी सुन लो। एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें, जनरली जिस टाइम पे हम इंडिपेंडेंट हुए थे उस समय हमारे पास जितना भी रिप्रोडक्टिव एरिया था वो एक ही एरिया में आता था, लेकिन जब सेपरेशन हुआ, सेपरेशन के बाद क्या देखने को मिला कि हमारा जितना भी क्रॉप प्रोडक्शन का एरिया था वो दूसरी साइड चला गया, पार्टीशन में डिवाइड हो गया। अब हमारे पास जो एरिया था वो ऐसा था जो सूटेबल नहीं था क्रॉप प्रोडक्शन के लिए। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि हमने यहाँ डिफरेंट टेक्निक्स का यूज़ किया, क्योंकि दो पॉइंट कंसिडर करना, एक तरफ सेपरेशन के समय हमारा रिप्रोडक्टिव एरिया जो है दूसरी तरफ चला गया, दूसरा जो पॉपुलेशन थी वो बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही थी। तो ऐसे में एक तो हमारे पास एरिया भी नहीं है जहां हम क्रॉप प्रोडक्शन करवाएं, लिमिटेड एरिया था। दूसरी तरफ पॉपुलेशन का इंक्रीज इतना ज़्यादा था कि यहाँ पे एक प्रेशर क्रिएट हो गया था कि किस तरह से इसको डिमांड पूरी किया जाए, इसको फीड करवाया जाए, टारगेट था। तो यहाँ पे हमने क्या करा, हमारे पास तीन ऑप्शन थे जिसकी हेल्प से हम फूड प्रोडक्शन इंक्रीज करवा सकते थे। ध्यान से सुनते चलना। पहला क्या है, agrochemical based agriculture. Agrochemicals means agriculture में आप प्रोडक्शन बढ़वा रहे हो with the help of chemical. Chemical के तौर पे क्या क्या यूज किया जा रहा था यहाँ पे, केमिकल के तौर पे यूज कर रहे थे हम यहाँ पे फर्टिलाइजर्स, फर्टिलाइजर्स का यूज कर रहे थे। और दूसरा आप बोल सकते हो कि यहाँ पे पेस्ट को किल करने के लिए पेस्टिसाइड, इंसेक्ट को किल करने के लिए इंसेक्टिसाइड, फंगस को किल करने के लिए फंजीसाइड, वीड को हटाने के लिए, वीड के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, वीड को क्या बोलते हैं, अनवांटेड प्लांट। आप नहीं चाहते हो आपकी क्रॉप फील्ड में ग्रो करे, लेकिन फिर भी ग्रो कर गया तो आपके न्यूट्रिएंट खाएगा क्रॉप के, तो हटाना पड़ेगा। तो इसे हटाने के लिए वीडीसाइड, इन सब का हम केमिकल्स का यूज़ कर रहे थे सो that production बढ़े, एंड इस टेक्निक से प्रोडक्शन बढ़ा। लेकिन कुछ समय हमें फूड का अवेलेबिलिटी तो हुआ, लेकिन इन केमिकल के यूटिलाइजेशन की वजह से जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई वो बहुत बड़े लेवल पे सामने आने लगी, क्योंकि जो केमिकल यूज़ किए जा रहे थे ये क्या हो रहे थे, सॉइल के अंदर जाके इकट्ठे हो जाते थे। यहाँ पे आप बिल्कुल पढ़ेंगे भाई, अभी बीटी क्रॉप के बारे में भी आएगा, पढ़ेंगे, पहले ये तो देख लो। सो यहाँ पे बात करें, ये जो एग्रोकेमिकल था, केमिकल्स जो है सॉइल में इकट्ठे होते जा रहे थे, धीरे धीरे प्लांट साइकिल में आ रहे हैं, प्लांट साइकिल तक ह्यूमन ह्यूमन तक भी पहुंचने लगे, तो केमिकल्स यहाँ पे ऐसे यूज़ किए गए जो एक्यूमुलेट होते चले गए, कंडीशंस बहुत क्रिटिकल हो गई। फिर सेकेंड ऑप्शन आया कि चलो ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर पे मूव करते हैं। ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में क्या किया गया कि यहाँ पे हम अपने प्रोडक्शन के लिए किसी भी तरीके के केमिकल का यूज़ नहीं करेंगे। अब आप कहोगे वीड को रिमूव करवाना था, तो यहाँ तो वीडीसाइड लग रहा था। ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में पूरा ध्यान रखा गया कि वीड का ग्रोथ जो है उसे मैनुअली हटाया जाए, वीड ग्रो कर रहा है उसको हाथों से फील्ड से क्लियर किया। दूसरा बात करें फर्टिलाइज़र की ज़रूरत तो यहाँ भी पड़ी होगी, तो हमने क्या दिया, हमने ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र्स दिए। इसके बाद आप कहोगे कि यहाँ पे पेस्ट भी तो होंगे, इंसेक्ट भी तो होंगे जिन्होंने हमारी क्रॉप को हार्म करने की कोशिश की होगी यहाँ पर भी। तो हमने क्या किया, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में जो हमारी क्रॉप थी, इस क्रॉप को जो भी पेस्ट या आप कह सकते हो इंसेक्ट जो भी इस क्रॉप को इन्फेक्ट कर सकता था, हार्म कर सकता था, हमने क्या किया, हमने इसका नेचुरल प्रीडेटर इंट्रोड्यूस करवा दिया। नेचुरल प्रीडेटर इंट्रोड्यूस करवा दिया, सो that जब नेचुरल प्रीडेटर था, इस पेस्ट और इंसेक्ट को खाने वाला इसका नेचुरल प्रीडेटर था, तो इसका अमाउंट जो है, इसका कंसंट्रेशन जो है वो एक लिमिटेड रेंज तक रहा, एक मैनेजेबल कंसंट्रेशन तक रहा, सो that हमारी क्रॉप को ज़्यादा हार्म नहीं हुआ। तो सब कुछ हम कैसे कर रहे थे, बिल्कुल नेचुरल प्रोसेस पे बेस्ड, हम कहीं से कहीं तक केमिकल का यूज़ नहीं कर रहे थे। लेकिन दिक्कत क्या आई ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में, क्योंकि आप यहाँ लेके चले हो, लेट्स सपोज कि हंड्रेड आपने प्लांट्स लेके चले हो ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में, हमने क्या बोला कि हम पेस्ट को ना पूरी तरह ख़त्म नहीं करते, मैनेजेबल कंसंट्रेशन तक रखते हैं। अब मान लो यहाँ पे सौ प्लांट में से तीस प्लांट को पेस्ट ने ख़राब कर दिया, तो भाई प्रोडक्शन तो घटा, प्रोडक्शन घटा, यानी कि यहाँ पे ये नीड पूरी नहीं कर पा रहा था जो हमारी पॉपुलेशन की डिमांड थी। नेक्स्ट फिर बात करें, अगला तरीका आया कि ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर काम तो किया लेकिन प्रोडक्शन बड़ा बहुत अच्छा नहीं दे पाया, तो हमने कुछ और टेक्निक की यहाँ पे तरीके अपनाए कि कोई और तरीका आ जाए जिसकी हेल्प से हम प्रोडक्शन भी बढ़वा लें और ये फर्टिलाइज़र वगैरह भी इतना ज़्यादा इन्वॉल्व ना हो। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, थर्ड आता है हमारे पास genetically engineered crop based agriculture. Prabhat question भी पूछूंगी, एटलीस्ट पहले आप टॉपिक पढ़ लो, जिस दिन हम एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे उस दिन मैं क्वेश्चन पूछती हूँ भाई आपसे, तब कोई यहाँ पे रिप्लाई नहीं करता, कोई भी जवाब देना सही नहीं समझता उस टाइम। तो प्रिपेयर करो, जब आपके साथ एमसीक्यू करवाए जाएंगे, एमसीक्यू में एक क्वेश्चन आता है, मैं उससे रिलेटेड आपसे दो तीन क्वेश्चन तो पूछती हूँ, तब आंसर करना, तब देखते हैं आप कितना बोलोगे।
सो, यहाँ आते हैं genetically engineered crop based agriculture. हमने यहाँ पे हेल्प लिया बायोटेक का और प्रिपरेशन किया हमने जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप का, यानी कि आप जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म भी बोल सकते हो इन्हें। इसे ध्यान से समझने की कोशिश करना। हमने क्या किया, देखो जैसे पेस्ट हमारे प्लांट को हार्म कर रहा था ना, हमने एक जीन इंट्रोड्यूस कर दिया जो यहाँ पर अब हमारे पेस्ट को ही हार्म करने लगेगा। अगर हमारे पेस्ट ने क्रॉप को खाया जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड है तो हमारी क्रॉप को कोई हार्म नहीं होगा, लेकिन पेस्ट को यहाँ पे हार्म होगा। मे बी पेस्ट का ग्रोथ हम कम करवा दें या फिर हम पेस्ट को कम्प्लीटली किल कर दें, ये हमें देखने को मिल सकता है। सो ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करें, यहाँ पे आप ध्यान से देखते चलना, यही तीन कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको बताए हैं वो ही अब हम इसे पढ़ेंगे। चलिए, तो यहाँ अगर हम बात करें ग्रीन रेवोल्यूशन की, Green Revolution succeed in tripling the food supply, but yet it was not enough to feed the growing human population. Green Revolution में बात करें, यहाँ पे सेमी ड्वार्फ वैरायटी आई थी हमारे पास वीट की, और हमने फर्टिलाइजर्स एंड केमिकल्स का एप्लीकेशन करके प्रोडक्शन फूड का बढ़वा लिया, ट्रिपल करवा लिया, लेकिन फिर भी कम था हमारे पास जो ग्रोइंग पॉपुलेशन थी, हम इसे फीड नहीं करवा पा रहे थे तीनों time. So farmers, for farmer in developing world, agrochemical are often too expensive and further increase in yield with existing varieties are not possible using conventional breeding. तो यहाँ पे क्या बात करें कि चलो ट्रिपल तो कर लिया फूड, लेकिन फूड इतना नहीं रहा कि आप फीड करवा सको ग्रोइंग ह्यूमन पॉपुलेशन को। बिल्कुल करेक्ट प्रभात, यही टाइम पीरियड था 1960 का जब ग्रीन रेवोल्यूशन आया था। तो एक्चुअल में क्या किया गया कि जो हमारे फार्मर्स थे, एक तो यहाँ प्रॉब्लम क्या थी कि जितने भी फार्मर्स थे वो कोई नई टेक्निक को अडेप्ट नहीं करना चाहते थे, वो उसके फ़ायदे ना देखते हुए हमेशा किसी नई टेक्निक के डिसएडवांटेजेस को कंसिडर करते थे और एक नए तरीके की मूव, नए तरीके की तरफ मूव करने से वो डरते थे। तो यहाँ बहुत लंबे समय तक एक कन्वेंशनल मेथड चला, जो पुराने तरीके थे वो ही मेथड यूज़ किया गया। अच्छा, एक डेवलपिंग कंट्री है तो यहाँ पे जो फार्मर्स हैं वो इतनी अच्छी स्टेट में नहीं थे उस समय कि वो महंगे महंगे एग्रो केमिकल्स खरीद सकें। वो महंगे महंगे केमिकल्स ले आए, फर्टिलाइजर्स ले आए, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड, हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता था। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट होने लगी। तो यहाँ पे एक सॉल्यूशन निकालना था कि कोई ऐसा तरीका आ जाए कि प्रोडक्शन भी बढ़ जाए, यहाँ पे फार्मर्स को मेथड को अडेप्ट करने में ज़्यादा प्रॉब्लम भी ना हो, और इसी के साथ जो एग्जिस्टिंग वैरायटी है कहीं ना कहीं उन्हीं से यील्ड बढ़वा सके। सो, यहाँ पे हमारे पास आए जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, जो कि इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का पूरी तरह सॉल्यूशन रहा।
जब इनका इंट्रोडक्शन हुआ तो कुछ ज़्यादा तरीके नहीं थे, जैसे फार्मर्स नॉर्मल क्रॉप को ग्रो करवाते थे वैसे ही उन्होंने इसको भी ग्रो करवाया। अब नॉर्मल क्रॉप के लिए वो ख़रीद नहीं सकते थे पेस्टिसाइड्स, केमिकल्स वगैरह, फर्टिलाइज़र। तो यहाँ जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप जब आई, इनकी डिमांड में ही नहीं था कि आप केमिकल खरीदो, ये सिर्फ ग्रोथ करते थे और अपना प्रोटेक्शन खुद करना जानते थे। तो फार्मर्स के ऊपर जो एक एक्सपेंस आता था केमिकल्स को बाय करने का, वो भी कम हुआ। अब प्रोडक्शन बढ़ा एंड फाइनली प्रोडक्शन इतना ज़्यादा हुआ कि हम अपनी नीड भी पूरी कर पाए और दूसरे देशों को भी नीड जो थी उनकी भी कहीं ना कहीं पूरी करी, हम चीज़ें जो हैं बाहर भी भेज सकें। सो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कैसे होते हैं? Refer to which have been genetically manipulated और मॉडिफाइड। यानी कि आप यहाँ पे अगर जीएमओ प्रिपेयर कर रहे हो तो आप जेनेटिक लेवल पे ऑर्गेनिज्म के डीएनए के साथ कोई ना कोई छेड़छाड़ कर रहे हो, आप कोई जीन इंट्रोड्यूस करवा रहे हो या कोई जीन आप एलिमिनेट करवा रहे हो। यहाँ पे ये काम हम प्लांट के साथ भी किया, हमने एनिमल्स के साथ भी किया एंड इवन माइक्रोब्स के साथ भी किया। ये सब कुछ हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल रहे। माइक्रोब्स की अलग इंपॉर्टेंस आती है, अगर आपने देखा हो माइक्रोब को जब हमने पढ़ा था बायो फर्टिलाइज़र के तौर पे, नाइट्रोजन फिक्सेशन करवा रहे हैं, फॉस्फोरस को इनसॉल्युबलाइज फॉर्म से सॉल्युबलाइज फॉर्म में ला रहे हैं सो दैट प्लांट एब्जॉर्ब कर सकें। तो माइक्रोब अगर अच्छे होंगे तो उनकी भी हम हेल्प ले सकते हैं। इसी की तरह हमने एक माइक्रोब का यूज़ करके प्रोटेक्शन डेवलप किया डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप में, जिसे हम बीटी कॉटन के नाम से जानते हैं। अलग-अलग तरीके की हमने बीटी वैरायटी तैयार करी है, तो देखेंगे इसके बारे में भी डिटेल में। सो नेक्स्ट बात करें जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स कैसी थी। इन क्रॉप्स के पास आपको देखने को मिलेगा contain and express one or more useful desirable foreign gene. अब हमने क्या करा, जो आपने पूरा प्रोसीजर पढ़ा था ना बायोटेक का, कि आपने डीएनए का आइसोलेशन किया, देन उसको आपने लाइगेट किया वेक्टर के साथ, होस्ट सेल में भेजा, तो उन्हीं सब टेक्निक से हम बना पाए ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, जिनके पास हमें या तो एक जीन होता था या फिर डिपेंड करता था कंडीशंस कैसी हैं उसके अकॉर्डिंग हम जीन इन्हें प्रोवाइड करवाते थे। So such gene incorporated into the genome of organism, ये ध्यान रखना, ये जो जीन थे डिजायरेबल जीन, इन्हें कहाँ भेजा जाता था, जो भी हमारा टारगेट ऑर्गेनिज्म था उस टारगेट ऑर्गेनिज्म के जीनोम में भेजते थे, यानी कि डीएनए जो था उस टारगेट ऑर्गेनिज्म का, वहाँ पे हम अपना डिजायरेबल जीन भेजा करते थे। सो, इसी को ही हम क्या बोलते हैं, are called transgenes and the plant expressing the product of transgene are called transgenic plant. तो एक्चुअल में समझने की कोशिश करना क्या बात कर रहे हैं। देखो जो हम फॉरेन जीन, यहाँ पे आप इसके थ्रू समझो, हमारे पास एक डिजायरेबल जीन आया, इस डिजायरेबल जीन को हम बोल देते हैं डिजीज रेजिस्टेंट जीन।
डिजीज रेजिस्टेंट जीन। अब आप क्या चाहोगे कि भाई ये जो जीन है ना ये मेरे प्लांट में चला जाए किसी तरह से, तो यहाँ पे आपको बेनिफिट हो सके। बायोटेक्नोलॉजिकल प्रोसेस पे आई थिंक चार लेक्चर्स हैं, मिल जाएगा आपको, देख लेना। सो, यहाँ ध्यान दो, ये जो डिजायरेबल था ना जीन डिजीज रेजिस्टेंट वाला, इसको हमने क्या करा, हमने पूरा बायोटेक प्रोसेस यूज़ किया और हमने इसे एक प्लांट के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया। प्लांट सेल बोल लो या फिर चलो आप प्लांट सेल ही बोल लेते हैं, प्लांट सेल में हमने इंट्रोड्यूस करवाया। सो, ये जो जीन गया ये क्या कहलाएगा, इसे जब हमने इस प्लांट सेल के मेन जीनोम यानी कि डीएनए के साथ प्लस करवा दिया, लाइगेट करवा दिया डिजीज रेजिस्टेंट जीन को, तब ये क्या कहलाए, ट्रांसजीन्स कहलाए। अब यहाँ ध्यान देना क्योंकि प्लांट सेल के पास पहले तो ये जीन नहीं था, अब जब हमने जीन इंट्रोड्यूस करवाया है तो ये जीन एक्सप्रेस भी करेगा, तो ये प्लांट का नाम क्या कर देते हैं हम, ट्रांसजीनिक प्लांट। सिमिलर वे में हम एनिमल प्रिपेयर कर सकते हैं, ट्रांसजीनिक एनिमल उन्हें हम बोलेंगे। सो यूज़ की अगर हम बात करें, यूज़ यहाँ पे ध्यान से समझना, बहुत सारे हैं। देखो पहला पॉइंट है made crop more tolerant to abiotic stress such as cold, drought, salt and heat. यानी कि कई बार ऐसा होता था कि हमारी जो क्रॉप है वो जो क्लाइमेटिक कंडीशन चेंज होती है, सडनली टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ड्रॉप चला गया, हीट का कंडीशन बढ़ गया, पानी की कमी हो गई, तो पहले जो हमारे कुछ लोकल क्रॉप्स थी वो ये चीज़ें नहीं झेल पाती थी। लेकिन जब हम जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स लेकर आए, ऑर्गेनिजम्स लेकर आए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई भी एबायोटिक स्ट्रेस आए, वो इन कंडीशंस को झेल सकती हैं, इन कंडीशन से सर्वाइव कर सकती हैं। सेकंड था reduce reliance on chemical pesticide. यहाँ पे हमें केमिकल्स का यूज़ करना पड़ता था कि भाई हम अपने प्लांट को फर्टिलाइज़र दे देते थे केमिकल के थ्रू, पेस्ट से बचाने के लिए पेस्टिसाइड लिया है, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं था। अगर आपने डिजीज़ रेजिस्टेंट जीन दिया है तो वो अपना यहाँ पे खुद ही प्रोटेक्शन कर सकता है, तभी आप यहाँ पे अपने प्लांट को बचा सकते हैं। थैंक यू प्रभात, पर रेगुलर रहना भाई, अगर आपको अच्छा लगता है, पढ़ने में समझ आता है तो प्लीज़ रेगुलर रहना और तैयारी करो, अच्छे से प्रिपरेशन करो, ज़रूर हो जाएगा। तो थर्ड पॉइंट, सेकंड पॉइंट आपको क्लियर हुआ कि केमिकल्स पे से रिडक्शन जो है वो घटता चला गया। थर्ड आया help to reduce post harvest losses. अब ये क्या है पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस, मतलब कि यहाँ पे कई बार होता था कि आपने प्लांट लगाया, प्लांट पूरी तरह से ग्रो भी नहीं कर पाया, आपने जो प्रोडक्शन चाहिए था, ग्रेन चाहिए था, वो भी नहीं मिला, उसी से पहले आपका प्लांट जो है मर गया। यानी कि हार्वेस्टिंग से पहले प्लांट का किसी प्रॉब्लम, डिजीज, पानी की कमी की वजह से ख़राब हो जाना, सो that यहाँ पर आप जो आप लाए जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, वो सब कुछ यहाँ पे हो सका। अच्छा, ये जो आप पूछ रहे हो ना सॉल्ट का कंसंट्रेशन, देखो सॉल्ट अगर मिट्टी में है तो आप पानी दे रहे हो, वो आयंस में डिसॉल्व होगा, तो हर एक आयन की कंसंट्रेशन होती है। क्लास इलेवेंथ याद करो, चैप्टर था माइक्रो न्यूट्रिएंट एंड मैक्रो न्यूट्रिएंट। तो कंसंट्रेशन अगर ज़्यादा हो गई तो भी इफेक्ट करेगा, कम हो गई तो आपको सिम्टम्स दिखेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से इफेक्ट करता था।
तो अगला आता है हमारे पास fourth point, increase efficiency of mineral usage by plant. बहुत सी ऐसे मिनरल्स थे जो प्लांट नहीं एब्जॉर्ब कर पाते थे, सफिशिएंटली नहीं ले पाते थे, लेकिन जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जब आए तो इनकी एफिशिएंसी बहुत अच्छी थी। जितना इन्हें रिक्वायर था ये एब्जॉर्ब करते थे और अच्छे से उनका यूज़ करते थे, सो that plant बहुत अच्छे से अपने आप को ग्रो कर पाता था। फिफ्थ पॉइंट की बात करें, न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ी फूड की, जैसे गोल्डन राइस का एग्जांपल आता है जिसमें विटामिन ए को हमने बढ़वाया, यानी कि ये सारे तरीके की हेल्प से हम यहाँ पे सो यहाँ पे इन सब तरीकों की हेल्प से हम डेवलप करवा सके ताकि हमारे पास एक ऐसा क्रॉप आ जाए, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म इस तरीके के आ गए, सो that ये सारी कंडीशंस, प्रॉब्लम्स जितनी थी वो भी दूर हुई, जितना डिपेंडेंस था केमिकल पे वो भी ख़त्म हुआ, फार्मर को एक्सपेंस भी पे नहीं करना पड़ा और अल्टीमेटली इन सब की हेल्प से हमें प्रोडक्शन भी मिला। और ऐसा नहीं था कि सिर्फ क्वालिटी ही आपको ज़्यादा देखने को मिली, आपको यहाँ क्वांटिटी भी बहुत अच्छी मिली। तो एक ऐसा चीज़ डेवलप हो गया था जिसने हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प करी। सो, यहाँ पे हम देखेंगे कि एक्चुअल में ट्रांसजेनिक प्लांट आप बना कैसे पाते हैं, क्या-क्या तरीके यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस पूरे प्रोसीजर को ध्यान से समझना। अच्छा, एक क्वेश्चन है आपके लिए। जब हमने पढ़ा था बायोटेक प्रोसेस, तब हमने बोला था कि हमारे पास ना दो तरीके हैं, डिसआर्म्ड पैथोजन की बात कर रही हूँ, दो हमारे पास ऑर्गेनिज्म है जिसके थ्रू आप कोई भी डिजायरेबल जीन जो है भेज सकते हैं प्लांट में या एनिमल में। तो आपके सामने यहाँ पे लिखा है कि यहाँ हमें कोई जीन जो है इंट्रोड्यूस करवाना है प्लांट सेल में, तो फटाफट से बताओ कि कौन सा डिसआर्म्ड पैथोजन का आप यहाँ पे यूज करोगे। फटाफट से बताओ, प्रभात आंसर करना है, कौन सा था भाई? अब तो क्वेश्चन पूछ लिया, अब तो जवाब दे दो। दो डिसआर्म्ड पैथोजन थे, एक हमने बनवाया था कि एनिमल में कोई हमें जीन भेजना है तो उसके थ्रू भेजेंगे, एक हमने बनवाया था कि प्लांट सेल में कोई जीन भेजना है तो उस डिसआर्म्ड पैथोजन के थ्रू भेजेंगे। तो बताओ भाई प्लांट में कौन सा था डिसआर्म्ड पैथोजन? फटाफट से आंसर कर दो, कौन सा था? और अब यहाँ किसी के आंसर नहीं आ रहे हैं। गुड प्रभात, एग्रोबैक्टीरियम था। और अगर हम बात करें एनिमल में भेजना है तब कौन सा था? एनिमल में अगर आपको भेजना पड़ जाए तब कौन सा यूज किया था? चलिए ठीक है, तो यहाँ पे आओ, देखो एक्चुअल में क्या है, यहाँ पे देखना। सो, इसकी बात करते हैं एग्रोबैक्टीरियम की। एक्चुअल में ये बैक्टीरिया क्या था, प्लांट में बिल्कुल एग्रोबैक्टीरियम के थ्रू भेजते हैं और इसे हमने डिसआर्म्ड बना लिया। देखो पहले जो ये बैक्टीरिया था, इस बैक्टीरिया के पास होता था एक टी आई प्लाज्मिड।
अब ये बैक्टीरिया इस टी आई प्लाज्मिड को ना ट्रांसफ़र करना जानता था कि ये प्लांट सेल में उसे भेजता था। अब जब भी ये एग्रोबैक्टीरियम प्लांट सेल में टी आई प्लाज्मिड को इंट्रोड्यूस करवा देता था, introduced into plant cell, so क्या होता था, इंट्रोड्यूस करवाने के बाद जो हमारी प्लांट सेल थी उसमें हमें देखने को मिलता था कि ट्यूमर का फॉर्मेशन हुआ। अब हमने ना थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया, हमने इसके पूरे प्रोसीजर से कोई छेड़छाड़ नहीं किया। जिस तरह से ये टीआई प्लाज्मिड को इंट्रोड्यूस करवाता था उस प्रोसेस से हमने कोई छेड़छाड़ नहीं की। हमने क्या किया कि बस ये जो टीआई प्लाज्मिड था ना, जो ट्यूमर कॉज कर रहा था, इसे हटा के डिजायरेबल जीन देना स्टार्ट कर दिया, सो that अब प्लांट सेल के पास डिजायरेबल जीन जाएगा, प्लांट सेल में इंट्रोड्यूस भी करवाएँगे, लेकिन अब ट्यूमर का फॉर्मेशन नहीं होगा क्योंकि टीआई प्लाज्मिड हटा लिया। सो एक्चुअल में अगर आप देखो तो एग्रोबैक्टीरियम है, देखो टीआई प्लाज्मिड है, जब भी ये जाएगा ये प्लांट सेल को ट्यूमर कॉज करेगा, इस तरह से आपको देखने को मिलेगा डिजीज। तो हमने इसे ट्रांसफॉर्म कर दिया। ये एक्चुअल में क्या करता था, प्लाज्मिड जाता था यहाँ पे टीआई प्लाज्मिड प्लांट सेल के अंदर इसको ट्रांसफॉर्म करता था, ट्यूमर बनाता था। हमने इसी को ही यहाँ चेंज कर दिया by the help of biotechnology. हमने ये जो टीआई प्लाज्मिड था, ट्यूमर कॉजिंग जीन था, इसे हटाया और डिजायरेबल जीन इंट्रोड्यूस करवाना शुरू किया। तो ये टेक्निक देखना, क्योंकि इसी तरीके से हम बीटी जीन जो है वो इंट्रोड्यूस करवा पाए हैं प्लांट सेल के अंदर। सो यहाँ बात करें, the vector used to introduce new gene into plant cell is most often a plasmid from a soil bacterium Agrobacterium. So हम यहाँ पे किसका यूज करते हैं, अगर आपको प्लांट सेल में कोई डिजायरेबल जीन भेजना है तब हम यूज करेंगे यहाँ पर एग्रोबैक्टीरियम का। Since the plasmid possess gene that transfer the DNA from plasmid and get integrated into host cell, इसे हम क्या बोलते हैं, नेचुरल जेनेटिक इंजीनियर। इसे ध्यान से समझो, नेचुरल जेनेटिक इंजीनियर क्यों बोला भाई हमने इसे, क्योंकि ये पूरा का पूरा प्रोसेस जानता है कि कैसे अपने टीआई प्लाज्मिड को प्लांट सेल के अंदर भेजना है और कैसे ये प्लांट सेल पूरी तरह से एक ट्यूमर सेल में कन्वर्ट होगी। तो ये प्रोसेस पहले से ही जानता था, हमने इस प्रोसेस के साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं किया, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं, natural genetic engineering. The plant induced tumour in broad leaf plant such as tomato, tobacco, soybean and hence also referred as tumor inducing plasmid. तो यही क्या कहलाता था, जब ये टीआई प्लाज्मिड को भेजता था तब हम इसे ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड बोलते थे। प्रभात एनिमल्स में जिसे हम यूज़ करते हैं उसे हम रेट्रोवायरस बोलते हैं। जनरली जो कैंसर कॉजिंग थे हमारे लिए उन्हें हमने मॉडिफाई कर दिया, अब हमारे लिए वो जीन को ट्रांसफ़र करने में हेल्प करते हैं।
सो होप ये आपको समझ आया होगा। नेचुरल जेनेटिक इंजीनियरिंग की अगर बात, जेनेटिक इंजीनियर की बात आ जाए तो दो ऑर्गेनिजम्स आप बोल सकते हो। एक आपके पास एग्रोबैक्टीरियम हो जाएगा प्लांट में, एक हो जाएगा रेट्रोवायरस एनिमल में। तो ये ध्यान रखना, ये एमसीक्यू बन सकता है। ऑप्शन में आपको ये दो ऑर्गेनिज्म दे देंगे, एक दे देंगे बोथ और एक तरफ देंगे कोई एक अनदर ऑप्शन। सो ध्यान रखना, नेचुरल जेनेटिक इंजीनियर के तौर पे एग्रोबैक्टीरियम भी हो सकता है, रेट्रोवायरस भी यहाँ पे होगा। तो इन दोनों का आपको ध्यान रखना है। सो, यहाँ देखो पूरा टेक्नोलॉजी की पूरा टेक्निक कैसे यूज करते हैं, एक एक स्टेप के साथ चलेंगे। पहला देखना यहाँ पे क्या है, हम क्या करते हैं, एक तो पहली चीज आपको याद होना चाहिए, प्लाज्मिड क्या था हमारे पास। प्लाज्मिड की अगर प्रॉपर्टी याद हो, हमने बोला था extra chromosomal genetic material, circular, extra circular chromosomal बोल सकते हो आप, सर्कुलर होता है। सो, हमने क्या करा, देखो सबसे पहले हम गए बैक्टीरियम के पास। भाई केमिस्ट्री की क्लासेस जो हैं आज से स्टार्ट हुई हैं, 12 बजे चल रही हैं। नेक्स्ट वीक आपको फिजिक्स का भी मिल जाएगा। तो भाई एक तो आप एक काम करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि कम्युनिटी पोस्ट डेली किया जाता है, आपकी जो भी टाइमिंग रहती है। दूसरा telegram channel पे भी आपको यहाँ पे अपडेट मिल जाता है। तो दो आपके पास मीडियम है, जो आपको प्रेफर लगता है, जो आसान लगता है उसे ज्वाइन कर लो ताकि आपको पता रहे। चलिए यहाँ आते हैं। अब देखो टीआई प्लाज्मिड, हमने बोला है तो भाई ये जेनेटिक मटेरियल। अब जेनेटिक मटेरियल को आपने कट करना पड़ेगा। पहला प्रोसीजर देखना, पहला क्या है, प्लाज्मिड को हम रिमूव करवाते हैं बैक्टीरिया से। बैक्टीरिया के अंदर से हमने प्लाज्मिड निकाला ताकि ये जो हमारे पास टी डीएनए है इसको हम कट कर सकें। जब हम टी डीएनए को कट करते हैं फिर हम अपनी मर्जी का कोई भी जीन, जैसे आपको यहाँ पे इंट्रोड्यूस करवाना था कि एक जीन हम दे देते हैं कि हमें ग्रेन का साइज अच्छा चाहिए, या फिर आप इस जीन में डिजीज रेजिस्टेंट भी दे सकते हो, कोई भी डिजायरेबल जीन आप दे सकते हो। सो, यहाँ पे अगर आपने दिया है तो यहाँ पे अब क्या एक पॉइंट आपको ध्यान रखना है, जिस रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से इस टी आई प्लाज्मिड को कट करवाया उसी सेम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करवा के लाओगे इस फॉरेन डीएनए को, सो that इन्हें जोड़ना बहुत आसान हो जाए, तभी जाके स्टिकी एंड प्रोड्यूस होंगे और आराम से आप इन्हें जोड़ भी सकते हो। सो, यहाँ पे आपके पास क्या बन गया, रिकॉम्बिनेंट टीआई प्लाज्मिड। अब प्लाज्मिड तो ये वही है बैक्टीरिया वाला, लेकिन ट्यूमर वाला नहीं रहा। अब इसे हम भेज देते हैं बैक्टीरियम में। अब बैक्टीरिया यहाँ पे, the bacteria is use to insert the T DNA carrying the foreign gene into the chromosome of a plant cell. अब ये आपने मॉडिफाई करा प्लाज्मिड, इस प्लाज्मिड को आपने दोबारा बैक्टीरियम में दिया। अब बैक्टीरिया में क्यों दिया भाई आपने? बैक्टीरिया में इसलिए दिया क्योंकि आप इसे क्या बोल रहे थे, नेचुरल जेनेटिक इंजीनियर। इसे तरीका पता है कि किस तरह से ये वाला जो रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड है इसे प्लांट सेल के अंदर भेजा जाए। तब आपने मॉडिफिकेशन करके दोबारा इसी को दे दिया कि भाई मैंने तैयार कर दिया, अब ले जाके इसको ट्रांसफर कर दे।
इसने यहाँ पे टी डी एन ए को यहाँ पे इंसर्ट किया पूरा का पूरा फॉरेन जीन प्लांट सेल के अंदर। ये देखो यहाँ इसके जीनोम में लाके लगाया है। अब आपके पास एक तरीका है, या तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, जो ये प्लांट सेल है इसको आप टिश्यू कल्चर में ले जाओ, वही ऑक्सिन साइटोकाइनिन वाला कॉम्बिनेशन प्रिपेयर करो और अलग से आप यहाँ पे पूरा एक प्लांट कल्चर ग्रो कर सकते हो। और टिश्यू कल्चर का आपको पता ही है कि अगर आप एक कल्चर में लेके जा रहे हो तो हर एक सेल के पास पूरा कैपेबिलिटी है कि वो एक नया प्लांट बना सके। सो, इस तरह से जो आपने प्लांट तैयार करे हैं वो क्या हैं, वो क्लोन है सेल्स के। वो यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो, जीन कैरी करते हैं फॉरेन और इस जीन को एक्सप्रेस भी करेंगे। क्यों एक्सप्रेस करेंगे? क्योंकि आपने मेन जीनोम के साथ इस जीन को लगाया है। तो जब भी जीनोम में प्रेजेंट जीन एक्सप्रेस होंगे तो ये जो फॉरेन आप दे रहे हो ये भी तो एक्सप्रेस होगा। तो इसी तरह डिजीज रेजिस्टेंट डेवलप हो सकती है। कहीं आपको प्रोटीन का कंटेंट बढ़वाना था किसी प्लांट सेल के अंदर, वो भी बढ़ सकता है। विटामिन ए की बात करें वो भी कुछ इसी तरह से बनाया गया। तो एक बेसिक प्रोसेस है जो आपको ध्यान में रखना है। सो नेक्स्ट बात करेंगे insect resistant in transgenic plants. अब यहाँ पे देखो पूरा प्रोसेस आपको याद हो गया। अब हम एक केस की बात करेंगे कि किस तरह से प्लांट को हमने बदला है एक इंसेक्ट रेजिस्टेंट ट्रांसजीनिक प्लांट में। यानी कि जो प्लांट अब प्रेजेंट है ना, आपको इंसेक्ट से बचाने के लिए उन्हें इंसेक्टिसाइड नहीं देना पड़ता, वो अपना प्रोटेक्शन करना खुद ब खुद जानते हैं। सो, इस टेक्निक को ध्यान से समझना। सबसे पहले आपको नाम याद होने चाहिए कुछ ऑर्गेनिजम्स के, जैसे हमारे पास आता है बेसिलियस थ्यूरिनजेनेसिस। ये क्या करता है, ये एक प्रोटीन प्रोड्यूस करता है जिस प्रोटीन के पास कैपेबिलिटी है कि वो इंसेक्ट को किल कर सके। तो इस बेसिलियस थुरिनजेनेसिस को हम बोल देते हैं बीटी। यहाँ ध्यान रखना, इस बीटी के पास क्या प्रेजेंट है, इस बीटी के पास प्रेजेंट है दैट प्रोड्यूस, ये क्या बनाता है, जो बनाता है प्रोटीन। अब इस प्रोटीन की प्रॉपर्टी की बात करें, ये कैसा है, ये प्रोटीन ऐसा है जब भी कोई इंसेक्ट इस प्रोटीन को कंज्यूम करेगा वो इंसेक्ट मर जाएगा। सो, ये चीज़ ध्यान रखना, प्रोटीन प्रोड्यूस करवाते हैं और जीन किसके पास प्रेजेंट है, बीटी। अब आप ये कहोगे कि मैम चलो मैंने माना कि ये जो बेसिलियस थुरिनजेनेसिस है इसके पास जीन प्रेजेंट है, प्रोटीन भरवा रहा है, इंसेक्ट को किल करवा रहा है। एक चीज़ ये बता दो कि ये खुद क्यों नहीं किल हो रहा है? यहाँ पे बीटी टॉक्सिन खुद भी तो मर सकता है। बीटी बेसिलियस थुरिनजेनेसिस में एक जीन प्रेजेंट है जो टॉक्सिन बनाता है, खुद भी तो मर सकता है। बिल्कुल मर सकता था अगर यहाँ पे ये प्रोटीन एक्टिव फॉर्म में होता, लेकिन ये कैसे प्रेजेंट है, ये इनएक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट होता है। सो that बैक्टीरिया को कोई इफेक्ट नहीं पड़ता इसकी वजह से। तो यहाँ पे देखो इस तरह से हम टारगेट किसे करते हैं, टोबैको बडवॉर्म को टारगेट करते हैं, आर्मी वॉर्म को टारगेट करते हैं, बीटल्स, फ्लाइज, मॉस्किटो, इन सबको हम टारगेट करते हैं। बेसिलस थुरिंजिएंसिस की बात करें, ये प्रोटीन के बनाता है crystals during a particular phase of their growth. यहाँ पे ध्यान रखना, प्रोटीन बनता है, क्रिस्टल प्रोटीन बनते हैं और क्रिस्टल के पास प्रेजेंट होता है टॉक्सिक, जो कि यहाँ पे हार्मफुल होता है नेचर में इंसेक्ट के लिए। ये ध्यान रखना, ना ही ये बैक्टीरिया को हार्म करेगा टॉक्सिक, ना ही ये प्लांट को हार्म करेगा। इसका टारगेट क्या है कि सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट को हार्म करना है। सो एक्चुअल में ये जो टॉक्सिक बनता है ये बेसिलियस को नहीं मारता, क्योंकि ये खुद इनएक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट है बैक्टीरिया के अंदर। अब आप कहोगे इनएक्टिव कैसे होता है? इनएक्टिव फॉर्म में तो ये है बैक्टीरिया के अंदर, लेकिन अगर प्लांट सेल में आ रहा है और इंसेक्ट इसे खाकर मर रहा है तो एक्टिव तो ये हो रहा होगा। सो ये जो जर्नी है ना इसकी इनएक्टिव से एक्टिव होने की, इसकी कहानी पूरी की पूरी घूमती है इंसेक्ट की गट में। तो यहाँ ध्यान रखना, इंसेक्ट के अंदर जैसे ही इंसेक्ट इस टॉक्सिक को खाएगा वैसे ही ये टॉक्सिक एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। क्यों कन्वर्ट होगा? क्योंकि यहाँ पे क्या प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पे प्रेजेंट होता है इंसेक्ट की गट की अगर हम बात करें, इंसेक्ट की अगर हम गट की बात करें तो इसके अंदर है एल्कलाइन पीएच, और ये एल्कलाइन पीएच रिस्पॉन्सिबल है जो इस बीटी को इनएक्टिव से एक्टिव फॉर्म में लेके आती है। और जब ये अपनी एक्टिव फॉर्म में आ जाता है, इसके बाद ये जो गट के अंदर सेल्स प्रेजेंट होती हैं, एपिथेलियल सेल्स हैं, उन एपिथेलियल सेल से बाइंड करता है, अपना इफेक्ट शो करता है और पूरा का पूरा इंसेक्ट जो है लाइसिस हो जाता है। इंसेक्ट जो है पूरा सा पूरा फट जाता है और प्लांट पे जिस लीफ को वो फीड कर रहा था ना इंसेक्ट, वो उसी लीफ के ऊपर एक वाटर ड्रॉपलेट की तरह से रह जाता है। सो एक्टिव करने के लिए टॉक्सिन को अल्कलाइन पीएच चाहिए, बिल्कुल चाहिए। क्रिस्टल प्रोटीन मीन्स यहाँ पे क्रिस्टल्स जैसा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है इसके अंदर, ठीक है। लेकिन जैसे ही, और प्लांट सेल की बात करें तो प्लांट सेल में भी इसी स्ट्रक्चर में प्रेजेंट रहेगा, लेकिन जब ये इंसेक्ट के गट में जाएगा तब ये क्रिस्टल प्रोटीन क्या है, सॉल्युबलाइज होते चले जाएँगे। क्रिस्टल जो है वो अल्कलाइन पीएच की वजह से घुलना शुरू होंगे। इसके बाद जब ये सॉल्युबलाइज हो जाएँगे तब ये किससे बाइंड करेंगे, एक्टिव होते ये बाइंड करता है गट सेल से, एपिथेलियल सेल्स होती हैं जिससे बाइंडिंग करता है। एंड then binding के बाद पूरा का पूरा एनिमल जो है वो यहाँ पे लाइसिस, लाइसिस मीन्स पूरी तरह से एनिमल फट जाता है, मर जाता है और एक वाटर ड्रॉपलेट की तरह उसी लीफ के ऊपर रह जाता है जिसे वो कंज्यूम कर रहा होता है। क्वेश्चन बनता है इससे, बिल्कुल बनता है भाई। यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि ये इनएक्टिव था, ये एक्टिव कैसे हो गया? पहला सवाल। एक्टिव होने के बाद किस सेल से जाके इसने बाइंड करा, इसका मोड ऑफ एक्शन क्या था? यहाँ पे बीटी टॉक्सिन की अगर हम बात करें तो अपनी बैक्टीरिया को क्यों नहीं किल करता, प्लांट को क्यों नहीं किल करता? क्योंकि क्रिस्टल फॉर्म में है। क्रिस्टल फॉर्म का मतलब इनसॉल्यूबल फॉर्म में प्रेजेंट है। सॉल्यूबल फॉर्म में आने के लिए इसे अल्कलाइन पीएच चाहिए और अल्कलाइन पीएच सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट के अंदर मिलता है, बाकी कहीं नहीं मिलता, ना प्लांट सेल में मिलता है ना ही बैक्टीरिया में मिलता है। तो एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट था एंड यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसी तरह से हमने इसी जीन को हमने क्या करा, अब यहाँ देखना, ये तो आपने पूरा मैकेनिज्म समझा। अब हमने क्या करा, ये जो हमारे पास बैक्टीरिया था ना बीटी टॉक्सिन वाला, बेसिलियस थुरिंजिएंसिस, इसमें से हमने आइसोलेट कर लिया ये जीन जो यहाँ पे प्रोटीन प्रोड्यूस करवाता था, और इस प्रोटीन जीन को हम अब इंट्रोड्यूस करवाते हैं by the help of Agrobacterium. जो मैकेनिज्म आप पढ़ के आए हो ना, टी आई प्लाज्मिड से फॉरेन जीन लगाना, उसको ट्रांसफ़र करना, यहाँ पे पूरी तरह से यहाँ पे यहाँ इसको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, सो that ये प्रोटीन जीन जो है ये चला जाता है किसी भी प्लांट सेल के अंदर, और जब भी रिक्वायरमेंट होता है पहले ही ग्रोथ के स्टेज में क्रिस्टल प्रोटीन बना के रख लेते हैं। जब भी कोई इंसेक्ट आके इस प्लांट सेल की, इस पूरे प्लांट की किसी भी सेल को कंज्यूम करता है तो उसकी गट में वो क्रिस्टल प्रोटीन चले जाते हैं, जहां एल्कलाइन पीएच पे वो क्रिस्टल प्रोटीन इनसॉल्यूबल से सॉल्यूबल, इनएक्टिव से एक्टिव फॉर्म में जाएंगे। Then फिर बाइंडिंग होगी एपिथेलियल सेल से, एपिथेलियल सेल से बाइंडिंग होने के बाद इंसेक्ट जो है वो पूरी तरह से मर जाएगा। सो एक्टिवेटेड टॉक्सिन की बात करिए, बाइंड करता है surface of midgut epithelial cell, ये आपको ध्यान रखना है, एपिथेलियल सेल से बाइंडिंग होगी, क्रिएट करेगा पोर्स को that causes cell swelling and lysis and eventually causes death of insect. जैसे ही इंसेक्ट खाएगा यहाँ पे बीटी टॉक्सिन क्रिस्टल प्रोटीन जैसे ही इंसेक्ट के गट तक गए वैसे ही सॉल्युबलाइज हुआ, बाइंडिंग हुई एपिथेलियल सेल से, बाइंडिंग होने के तुरंत बाद इंसेक्ट की सेल में स्वेलिंग हुई। ये ध्यान रखने बात क्या कर रहे हैं, इंसेक्ट की सेल में स्वेलिंग हुई, then lysis, पूरा का पूरा इंसेक्ट जो है वो फट जाता है और इवेंचुअली इंसेक्ट का डेथ हो जाएगा। सो, इसी तरह हमने बीटी टॉक्सिक जीन को आइसोलेट किया है बेसिलियस थुरिंजिएंसिस में एंड इसको हम इनकॉर्पोरेट करवाते हैं अलग-अलग तरीके की क्रॉप प्लांट जहां पर भी हमें रेजिस्टेंट डेवलप करना हो बडवॉर्म से, इन सब से बचाने के लिए डेवलपमेंट करते हैं। इसी तरह से हमने कॉटन का डेवलपमेंट किया है जिसे हम बीटी कॉटन बोलते हैं, मतलब कॉटन के प्लांट में हमने बीटी जीन इंट्रोड्यूस करवा दिया, वही क्रिस्टल प्रोटीन बनाने वाला जीन इंट्रोड्यूस करवा दिया है, सो that यहाँ पे प्लांट अपना प्रोटेक्शन खुद ब खुद कर सके। The choice of gene depend upon the crop. अब देखो आपने कौन सा जीन लेना है ये डिपेंड करेगा क्रॉप को, क्योंकि हर एक क्रॉप को बडवॉर्म ही थोड़ी जाके इन्फेक्ट करेगा, अलग-अलग इंसेक्ट है तो अलग-अलग टारगेट हैं, तो उन टारगेट को अचीव करने के लिए, उन्हें किल करने के लिए अलग-अलग जीन भी लिए जाते हैं। As most BT toxin are insect group specific. अब जितने भी ये बीटी टॉक्सिन है ना, ये इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक है। तो यहाँ पे अच्छा चैप्टर की बात करें तो बेटा ये चैप्टर हमारा ट्वेल्व चल रहा है, इसके बाद हमारे कुछ ही चैप्टर बचे हैं जो हम कवर करते हैं, थ्योरी भी है एंड एमसीक्यू भी यहाँ पे हम करवा रहे हैं।
सो, यहाँ आ जाओ, इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक है। एंड अगर टॉक्सिन की बात करें, जीन का नाम याद रख लेना, कौन सा जीन है, क्राई। अब यहाँ क्या कंफ्यूजन आती है, ऑप्शन में आपके सामने आएगा, एक तरफ आपको दे देंगे कि एक्चुअल में जो प्रोटीन जीन था ये कौन सा था। स्मॉल लेटर में लिखा होगा तब तो आप इसे कहोगे कि ये जीन है, अगर इसे कैपिटल लेटर में लिख के दिया तब ये क्या है, प्रोटीन, क्राई प्रोटीन। ये कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा कॉमन है। स्मॉल लेटर है तब हम इसे क्या बोलेंगे, जीन, एंड अगर हम इसे बोलेंगे यहाँ पे कैपिटल लेटर में तब हम इसे क्या बोलेंगे, प्रोटीन बोलेंगे। सो, यहाँ देखो क्राई जीन हमारे पास दो हैं, cry one A C, cry second A B, जिसका हम यूज़ करते हैं कॉटन में। इसी की तरह से हमारे पास जीन है जो किसे कंट्रोल करता है, ये बुलवॉर्म को कंट्रोल करता है, कॉटन बुलवॉर्म को। यहाँ देखो एक आपके पास पूरा बड नज़र आ रहा होगा जो पूरा का पूरा खराब कर दिया गया है बुलवॉर्म ने, क्योंकि इसको इन्फेक्ट कर दिया, और एक तरह से फुल मेच्योर है। तो हमने क्या करा कि कॉटन में ये कंडीशन बार बार ना आए, हमारा प्रोडक्शन जो है वो यहाँ ना घटे, तो हमने यहाँ डायरेक्टली इंट्रोड्यूस करवा दिया इस जीन को। Similarly cry one A B इसे हम इंट्रोड्यूस करवाते हैं बीटी कॉटन में, ताकि हम यहाँ पे कॉर्न बॉरर से प्रोटेक्शन दे सकें। सो, आज के लेक्चर में सिर्फ इतना था, आज हमने यहीं तक कवर किया। अब बताओ आपके क्या-क्या क्वेश्चन है, आपको क्या-क्या पूछना है। बिल्कुल सिर्फ क्लास ट्वेल्थ आएगा, डोमेन होंगे आपके, इसके साथ आपको दो चीज़ें और करनी है, एक आपका लैंग्वेज का सेक्शन होगा, हिंदी लेते हो इंग्लिश लेते हो, और एक आपका जर्नल टेस्ट का होगा जहाँ पे आपको numerical ability, current affair, reasoning, इन सबको करना है। और कोई प्रॉब्लम, कोई डाउट? अच्छा आज का लेक्चर जितना था इससे किसी का कोई प्रॉब्लम है रिलेटेड तो पूछ लो फटाफट। अच्छा आपके एग्जाम कैसे गए बोर्ड के? चलिए किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत बढ़िया। सो, आज के सेशन में इतना ही था, कल के लेक्चर में मिलेंगे जहां पर हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। हम वहां पे देखेंगे पेस्ट रेजिस्टेंट के बारे में। मैंने क्लास ट्वेल्थ का, बेटा मैंने ना यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ का जो चैप्टर है वहाँ पर हम आ चुके हैं, बायोटेक का एप्लीकेशन चल रहा है, इसके बाद एक यूनिट हमारी बच रही है, देन हमने यहाँ पे सारे चैप्टर्स जो हैं कंप्लीट कर लिए हैं, थ्योरी एंड एमसीक्यू, एंड इसके बाद जो है हम यहाँ पे एमसीक्यू सेशन प्रैक्टिस करेंगे। एक्चुअल में आपने एग्जाम में करना क्या है, आपने बैठ के वहाँ क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं, तो पूरी कोशिश रहेगी कि पूरे सिलेबस से मिक्सअप करके आपके सामने सवाल आए ताकि आपका पूरा यहाँ पे डेवलपमेंट हो सके। भाई इंट्रोड्यूस किया गया था बीटी क्रॉप को।
अच्छा बेटा एक्चुअल में सैटरडे संडे थोड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है, कोई नहीं। अब आप आंसर करना है इस चैप्टर के जो एमसीक्यू हम करेंगे ना, वहां पे आंसर करना, वो आंसर मेरे तक जरूर आएंगे। चलिए ठीक है, तो आज के लेक्चर में हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर अप किए हैं, तो एक बार देख लो क्या क्या थे सारे टॉपिक, सो that आज जाके अपनी एनसीईआरटी उठा लेना और जितना आज किया है इसको अच्छे से प्रिपेयर करना, क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ा ही है, इसे आज हमने प्रिपेयर किया है। इसको बहुत अच्छे से तैयार करना। जब पढ़ो ना, जितने पॉइंट आपको यहाँ मार्क करे हैं आपने, कुछ जो भी एक्स्ट्रा सीखा है अपनी एनसीईआरटी के ऊपर नोट कर लो, ताकि जब एग्जाम के टाइम पे खुद से रिविजन कर रहे होंगे ना, आराम से यहाँ पे आप एक्स्ट्रा जो पॉइंट है वो भी आपके दिमाग में रहेंगे और आराम से आप क्वेश्चन कर पाओगे। और एक्चुअल में अगर 50 क्वेश्चन आते हैं तो 40 करने हैं, 45 आते हैं तो 35 करने हैं, 10 क्वेश्चन तो छोड़ने ही हैं। तो प्रेफर ये करना कि जो सवाल आप करो वो इजी मॉडरेट हो, आपको डायरेक्ट आंसर पता हो तभी आप करें, कंफ्यूजन वाला मत करना। कोई ऑप्शन है भाई छोड़ सकते हो, 10 सवाल तो आप छोड़ सकते हो ना, तो इजी की तरफ प्रेफर करना, जो आपको अच्छे से आते हो, कॉन्फिडेंट हो कि हाँ इसका आंसर यही है, वही सवाल करना, तुक्के में मत करके आना, कोई भी अपना परसेंटाइल डाउन मत करना। सो, आज के सेशन की बात करें, इंट्रोडक्शन देखा हमने, देखा किस किस फील्ड में इसको हम यूज़ कर सकते हैं बायोटेक को, जहां हमें पता चला थेरापेटिक्स है, डायग्नोस करवा सकते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हो गया, processed food, bioremediation, waste treatment, energy production. And इसी के साथ बात करें तीन मेन एरिया आते हैं, best catalyst, optimal condition and downstream processing. इसके अलावा हमने बायोटेक का यूज़ देखा है एग्रीकल्चर में। भाई मैक्सिमम अगर आप कर सकते हो, अच्छे से पढ़ के जा रहे हो तो हो जाएगा आपका आराम से। यहाँ आपको क्लियर तो हर एक सेक्शन करना ही है, तो ये मत करना कि एक में बहुत ज़्यादा आ गए एक में कम आ गए, हर एक का टारगेट लेके चलो। टाइम है, डोमेन आपके तैयार हैं, क्लास ट्वेल्थ में डोमेन तो पढ़े हैं ना, अब आपको किन पे मेहनत करनी है, एक अपनी लैंग्वेज अच्छे से प्रिपेयर करना, दूसरा अपना जर्नल टेस्ट अच्छे से प्रिपेयर करना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मत करना कि सारे नंबर डोमेन में लिया है और उन दो सेक्शन में कुछ आया नहीं, तो अच्छे से प्रिपरेशन करना एंड ऑफ कोर्स अच्छा कॉलेज मिलेगा, रेगुलर रहना, पढ़ाई करते रहो। अगर लाइव क्लास में भी नहीं आ पाए, जब भी फ्री हो शाम के टाइम बैठ जाओ, लेक्चर देखो, प्रिपरेशन करो, सो ईजिली आप कर सकते हो। सो नेक्स्ट बात करें, ये देखा था हमने जहाँ पे हमने ग्रीन रेवोल्यूशन की बात किया था। इसके बाद हमने कुछ फ़ायदे देखे थे कि अगर आप जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप ले रहे हो तो उसके क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। पांच पॉइंट थे, इन पांचों पॉइंट को अच्छे से याद रख लेना। सो यहाँ पे आप इजीली कर सकते हैं।
नेक्स्ट हमने बात किया था ट्रांसजीनिक एनिमल के बारे, प्लांट के बारे में, जहां आपको नेचुरल जेनेटिक इंजीनियरिंग के इंजीनियर के बारे में याद रखना है, टीआई प्लाज्मिड के बारे में ध्यान रखना है। पूरा प्रोसेस था कि किस तरह से आप एक फॉरेन जीन को या डीएनए को इंट्रोड्यूस करवा सकते हो प्लांट के अंदर। फिर हमने यहाँ पे ट्रांसजीनिक प्लांट के बारे में बात किया, बीटी कॉटन के बारे में बात किया। सो होप आपको आज का लेक्चर जो है वो क्लियर रहा होगा, अच्छे से समझ आया होगा। सो मिलते हैं आपसे कल के लेक्चर में, जहां पर हम आगे कंटिन्यू करेंगे। सो बायो से रिलेटेड बेटा ये काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, मैं इतना अभी आपको नहीं बता सकती। ये इन्फॉर्मेशन आप नंबर पे कांटेक्ट कर लेना, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप पता कर सकते हो, इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवा देंगे। सो, आज के सेशन के लिए इतना ही। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए, एक तो चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, देन वीडियो को लाइक एंड शेयर करना है, और दूसरा आपने काम करना है, टेलीग्राम पे जाओगे, सर्च कर लेना CUET by Gokul Chhabra, इस चैनल को आपने ज्वाइन करना है, सो that जितना भी इंफॉर्मेशन है रिलेटेड आपके एग्जाम से, यहाँ पे क्या पैटर्न रहेगा वो सब कुछ हम आपको अपडेट करवा सकते हैं इस मीडियम के थ्रू। इस चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना ताकि जितना इन्फॉर्मेशन है वो आप तक टाइम टू टाइम पहुँचता रहे। एंड इसी के साथ आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, LearnKaro the live learning app, जो आपको मिल जाएगा ईजिली गूगल प्ले स्टोर पे सर्च करना, डाउनलोड कर लेना, बहुत आसानी से मिल जाएगा। एंड डाउनलोड करने के बाद जब आप इसे ओपन करोगे तो यहाँ आपको दो सेक्शन दिखेंगे, free and paid batches. Free batch की बात करें तो आपको पता है हमारा वन रुपी बैच चल रहा है, जहाँ पे हम आपको डेली लाइव क्लासेस प्रोवाइड करवाते हैं यूट्यूब पे। इसी के साथ आपके तीनों सेक्शन की क्लासेस चलती हैं, लैंग्वेज की क्लासेस भी आपको यहाँ मिलती हैं, डोमेन भी मिल रहे हैं। एंड अब आपकी आज से केमिस्ट्री की क्लास बारह बजे है, शुरू हो गई है, तो वहाँ रेगुलर हो जाना। देन केमिस्ट्री के बाद यहाँ क्लास में आ जाना। इसके बाद अब आपकी फिजिक्स की क्लास भी जो है वो within a week maybe next week तक स्टार्ट हो जाए। बिल्कुल केमिस्ट्री का क्लास जो है आज से ही स्टार्ट हुआ है, तो रेगुलर रहो, अपना मेंटेन करके चल रहा है। अब तो कोई बोर्ड का प्रेशर भी नहीं है, तो बैकलॉग का कोई प्रॉब्लम भी नहीं रहेगा, आराम से आप कर सकते हो। और केमिस्ट्री में भी एनसीईआरटी पे फोकस करना, क्योंकि ये दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जो एनसीईआरटी से पूरे पूरे कवर होते हैं। बायो एंड केमिस्ट्री आपको अच्छा खासा स्कोर जो है ये दिलवा सकते हैं। तो हम कहाँ थे, आपकी लाइव क्लासेस चलती हैं जहाँ पर आपको तीनों सेक्शन मिल जाएंगे। यहाँ आपकी लैंग्वेज, आपका जर्नल टेस्ट, सब कुछ कवर करवाया जाता है। पीडीएफ की बात करें तो जब आप इस बैच को परचेस कर लोगे सिर्फ वन रुपी प्राइस है। देन आपको पीडीएफ हमारे ऐप पे मिल जाएगा। चैप्टर कंप्लीट होने पे मॉक प्रैक्टिस कर सकते हो, ऐप पे है, जिसमें पीवाईक्यू काफ़ी ज़्यादा कवर किए हुए हैं, तो अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। एंड रिवीजन अगर करना है तो रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से बेस्ट रहेगा।
बहुत बढ़िया। पर अगर यूट्यूब से करना है और अगर आपको यहाँ पे मॉक और पीवाई क्यू मिल रहा है, I think बहुत ही ज़्यादा प्राइस हाई है ना, आप इतना नहीं पे कर सकते। तो यहाँ पे ध्यान रखना कि भाई मॉक मिल रहे हैं, आइडिया लग जाएगा सारा का सारा किस तरह से बनता है। बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, इसे अगर आप ज्वाइन कर सकते हो तो एटलीस्ट इसे ज्वाइन कर लो। पीडीएफ मिलते रहेंगे कि आज आपने ये सीखा था। एंड इसी के साथ साथ यहाँ आपके लिए क्लासेस तो हैं, मॉक वगैरह काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, आइडिया लग जाएगा किस तरह से। सो नेक्स्ट बात करें पेड बैच का। पेड बैच में हमारा Roshan Batch चल रहा है, जहाँ पे आपको पूरा का पूरा सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, काउंसलिंग सपोर्ट आपको मिलता है, Physical Books मिल जाती हैं प्राइजेस के लिए, प्रैक्टिस के लिए। एंड इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे Roshan Batch में अब आपकी क्लासेस जो हैं स्टार्ट हो जाएंगी, सो that अब आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्टली अपने डाउट पूछ सकते हैं। सो होप मिलते हैं कल के सेशन में, जहाँ पर हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट हमारे टॉपिक हैं, then उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस वो यहाँ प्रैक्टिस करेंगे। So hope you like the session. Thank you very much for watching. Take care, bye bye and all the very best for your preparation. अच्छे से पढ़ाई करो, रिवीजन करो और एग्जाम जो है वो ज़रूर क्लियर हो जाएगा। बस रेगुलरिटी जो है मेंटेन रखना, डिसिप्लिन में पढ़ाई करना, ऐसा मत करना किसी दिन कुछ पढ़ लिया और किसी दिन कुछ छोड़ दिया। रेगुलर रहो, अपनी प्रैक्टिस अच्छे से करते रहो, एग्जाम जो है वो क्लियर हो जाएगा। Hope you like it. Thank you so much.